हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका हाईटेक भारत इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे वीटा एप्लीकेशन के अंदर जो की फ्रेम होता है उसे आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, कहां पर आपको ये जो है मिलता है और कैसे मिलता है, और इससे आप वीडियो या फोटो को एनिमेट कैसे कर सकते हैं। आज ये सारी की सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको देखने मिलेगी। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो आपको वीटा एप्लीकेशन जो है वो ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस चलाएगा, जहां पर यहां पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अब न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने से करने से पहले, मतलब ब्लैंक वीडियो में क्लिक करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो की फ्रेम होता है वो वर्क करता है लेयर वीडियो में। ओके, जो लेयर वीडियोस होती है ना उनमें जो है ये की फ्रेम यूज मतलब वर्क करता है, उसमें चलता है। बाकी और किसी जो मेन वीडियो आप डालते हो शुरुआत में, अभी जो मेन वीडियो मैं डालूंगा उसमें जो है वर्क नहीं करेगा, बट जो लेयर वीडियो भी उसमें वर्क करेगा। तो मैं आपको क्या करता हूँ कि यहाँ पर जो है ब्लैंक वीडियो जो है ना वो डाल देता हूँ ताकि आपको अच्छे से ब्लैक बैकग्राउंड के पीछे समझे। तो यहाँ पर ये जो है क्लिक किया इसके ऊपर और ये तीर पर क्लिक करके इस ब्लैक बैकग्राउंड को मैं जो है यहाँ पर से बड़ा कर देता हूँ, और बड़ा करने के बाद यहाँ पर मैं इसका जो रेशियो है वो कर देता हूँ सिक्सटीन रेशियो नाइन। ठीक है, अब यहाँ पर हमने जो है मेन वीडियो जो हमारा सबसे टॉप पर रहता है वो हमने डाल दिया। और ये ऐसा मेन वीडियो हर एक आपका एडिटिंग सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन बोलो सब में मिलेगा, जहाँ पर उसके नीचे फिर आता है लेयर वीडियो। तो ये मेन वीडियो मैंने ब्लैक स्क्रीन का रखा है। ठीक है, अब मैं अब ऐड करता हूँ लेयर। लेयर कैसे ऐड किया जाता है Vita app पर, तो यहाँ पर आपको मोड का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पी I P का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप जो है यहाँ से लेयर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से एक वीडियो ऐड करता हूँ और उसमें जो है हम क्या करेंगे, फिर की फ्रेम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम जो है लेयर ये जो है इसका ऐड करते हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये जैसे कि आप देख सकते हैं बैक ब्लैक बैकग्राउंड है, उसके नीचे फिर एक नया लेयर आया। अभी यहाँ पर हम जो है इसे की फ्रेम देंगे और इसे जो है ना हम छोटा कर देते हैं थोड़ा, हम इसे यहाँ से यहाँ पर मूव करेंगे की फ्रेम के थ्रू। कैसे? तो यहाँ पर अगर आपको किसी भी वीडियो में की फ्रेम यूज़ करना है ना, तो सबसे पहले उस वीडियो को ऊपर है ना एक बार टैप कर लेना है। अगर समझो आपने गलती से, मैं आपको ये भी चीज़ बता दूं, समझो आपने गलती से बैक कर दिया, अब आपको आपकी वीडियो दिख रही नहीं है, हाँ अब आप सिलेक्ट नहीं कर पा रहे, सिर्फ इसी बैक ब्लैक बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर पा रहे हैं, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको पी I P पर जब एक बार टैप करते हो ना, तब आपको वो जो वीडियो है वापस शो होने लगेगी। उसके ऊपर उस वीडियो के ऊपर एक बार टैप कर लेना है जिसके ऊपर की फ्रेम लगाना है, और यहाँ पर डाउन में ना आपको लेफ्ट टू राइट जो है स्क्रॉल करना है। ठीक है, लेफ्ट टू राइट स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा एक ऑप्शन की फ्रेम का।
ठीक है। तो की फ्रेम में कैसा होता है कि जब आप इस की फ्रेम के ऊपर टैप करते हैं ना, तो यहाँ पर ये जो है, जहाँ पर ये जो लगता है वो होता है स्टार्ट। तो हमें स्टार्ट यहाँ नहीं, हमें स्टार्ट यहाँ रखना है। हम वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे, फिर यहाँ से हमारा जो की फ्रेम लगना है शुरू हो जाएगा। अब जब भी आप जो है अपनी वीडियो को मूव करोगे तो आपका वीडियो जो है उस तरीके से एनिमेट होगा। अभी ये जो है हमारा स्टार्ट है, हम अभी जो है एंड यहाँ पर चाहिए हमें इस वीडियो का। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले तो यहाँ पर इसे जो है हम मूव कर देंगे, जहाँ पर हम ड्यूरेशन सिलेक्ट करेंगे कितने देर में होना चाहिए। उसके बाद फिर जो है एंड हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा एंड है, हम इसे अब मूव कर देंगे, मूव करेंगे मूव करेंगे, that's it. अब देखते हैं वीडियो कैसी बनी है। हम यहाँ पर अब पीछे आ जाते हैं। अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी जो वीडियो है अब मूव कर रही है। तो इस तरीके से आप जो है की फ्रेम का यूज़ करते हुए अपनी वीडियो को मूवमेंट दे सकते हैं। और स्टार्ट और एंड आपको ध्यान रखना है कि स्टार्ट यहाँ पर है तो एंड यहाँ पर रखना है। अब यहाँ पर हम जो है यहाँ पर थोड़ा आगे जाएंगे। अब हमने की फ्रेम ऐड किया तो जब भी आप वीडियो मूव करोगे तो एक एक की लगती जाएगी। और ये जो होता है वो होता है की, जहाँ पर हम जो है अभी इसे इधर से इधर मूव करेंगे, ठीक है। सो अभी ये भी जो है यहाँ पर एक और की लग जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर प्ले करेंगे तो इस तरीके से आपकी वीडियो को जो है मूवमेंट मिलेगी। और जब मूवमेंट होती है तो उसे हम एनिमेशन भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर हम जो है अपनी वीडियो को जो है इस तरीके से मूवमेंट देंगे। और जहाँ पर आप देख पा रहे हो यहाँ पर इस की का गैप देखें और इस की का गैप देखें, जितना गैप कम होगा उतना ज़्यादा वो जो वीडियो है फास्ट मूव करेगी। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना स्लो मूव कर रहा है, बट इस की का गैप जैसे कि आप देख सकते हैं। आप एक बार इसे ना अगर ट्राई करेंगे ना और समझो एक घंटा आधा घंटा भी प्रैक्टिस कर लिया ना की फ्रेम से, तो आपको इसका एक समझ आ जाएगी, एक आइडिया आ जाएगी कैसे इसे यूज़ करते हैं। तो दोस्तों मैंने लगभग लगभग आपको की फ्रेम के बारे में सारी की सारी जानकारी दे दी है कि कैसे आपको यूज़ कर सकते हैं, कहाँ आपको मिलेगा और कैसे आप जो है इसे लगा सकते हैं, जो भी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़रूर लाइक करिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें कि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।